पपीता स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। अध्ययनों के मुताबिक पपीते में कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो शरीर को कई गंभीर रोगों से सुरक्षित रखने में मदद करता है। पपीते में विटामिन और यौगिकों की मौजूदगी होती है। आहार विशेषज्ञ के मुताबिक कुछ रोगों से ग्रासित होने पर पपीते का नियमित सेवन करना चाहिए। पपीते में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अधिक होती है, जो कई प्रकार की गंभीर बीमारियों और संक्रमण से सुरक्षित रखने में मदद करते हैं। कोरोना काल में पपीते को इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए लाभकारी फल माना गया। पपीता विटामिन सी का उत्कृष्ट स्रोत है, जो शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में अहम भूमिका निभाता है। पेट, पाचन तंत्र, त्वचा की रंगत में निखार और अस्थमा जैसी क्रोनिक बीमारियों में पपीते का सेवन करना फायदेमंद हो सकता है। एक मध्यम आकार के पपीते में 200 प्रतिशत से अधिक विटामिन सी होता है, जिसकी आपको प्रतिदिन आवश्यकता होती है, जिससे हृदय रोग के जोखिम को कम करने और प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने में मदद मिलती है। पपीते को खाने से आपको कई तरह के फायदे मिल सकते हैं। आइए जानते हैं उनके बारे में। पपीता खाने के फायदे। डायबिटीज में खाए पपीता। डायबिटीज के रोगी को खानपान को लेकर सतर्क रहना पड़ता है। पपीते का सेवन डायबिटीज रोगियों के लिए अच्छा विकल्प है। अध्ययन के मुताबिक टाइप वन मधुमेह रोगियों को उच्च फाइबर वाले आहार का सेवन करना चाहिए। इससे रक्त शर्करा का स्तर कम हो सकता है। पपीते में फाइबर की अच्छी मात्रा होती है। कैंसर का खतरा होता है कम। विशेषज्ञों के मुताबिक पपीते में लाइकोपिन यौगिक पाया जाता है, जो कैंसर के खतरे को कम कर सकता है। जिन मरीजों का कैंसर का इलाज चल रहा है, उनके लिए पपीते का सेवन फायदेमंद है। इसके अलावा पपीते में एंटीऑक्सीडेंट बीटा कैरोटीन भी पाया जाता है। बीटा कैरोटीन से भरपूर आहार का सेवन युवा में प्रोस्टेट कैंसर के खतरे को कम करता है। हड्डियां होती है मजबूत। पपीते के सेवन से हड्डियां मजबूत बनती है। पपीता शरीर में विटामिन सी की कमी को दूर करता है। विटामिन सी की कमी से हड्डी टूटने का खतरा अधिक होता है। पपीते में विटामिन के और कैल्शियम की भी अच्छी मात्रा पाई जाती है। उम्र संबंधी शिकायत से राहत। शरीर में कब्ज की शिकायत होने पर रोजाना पपीते का सेवन करना चाहिए। इससे पेट साफ रहता है। पेट दर्द, कब्ज में पपीता लाभकारी होता है। साथ ही त्वचा को भी सेहतमंद रखता है। आंखों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए पपीता खाना चाहिए। पपीता शरीर में पानी की कमी को भी दूर करता है। पाचन में सहायक। कच्चा पपीता आपके शरीर को साफ करने में आपकी मदद कर सकता है और पाचन में भी सुधार करता है। इसमें पेपेन जैसे एंजाइम होते हैं, जो पाचन के लिए गैस्ट्रिक एसिड के स्राव को बढ़ाने में मदद करते हैं। यह पोषक तत्व बैक्टीरिया को बाहर निकालने में मदद करता है और पेट को टॉक्सिन फ्री रखता है।
हम सभी जानते हैं कि फल कई पोषक तत्वों का सबसे बड़ा स्रोत है, लेकिन कुछ फल ही ऐसे हैं जिन्हें सुपरफूड कहा जा सकता है। इन्हीं में से है एक है कच्चा पपीता। कच्चा पपीता स्वास्थ्य लाभों से भरपूर होता है। कच्चा पपीता का पौधा एक न्यूट्रास्यूटिकल फल का पौधा है जो कैरिकेसी परिवार से संबंधित है। कच्चे पपीते में एंटीऑक्सीडेंट, खनिज और विटामिन होते हैं। कच्चे पपीते के फायदे कई ट्रॉपिकल फलों की अच्छाई को मात दे सकते हैं। कच्चा पपीता स्वास्थ्य के कई फायदे पहुंचा सकता है। बाकी तमाम फलों की तरह इसमें भी कई ज़रूरी पोषक तत्व पाए जाते हैं। फल कई पोषक तत्वों का खजाना होते हैं। इनका सेवन हर बीमारी से पीड़ित लोग करते हैं, क्योंकि एक साथ कई न्यूट्रिशन को हासिल करने का ये एक बेहतर सोर्स होते हैं। ज़रूरी विटामिन से लेकर मिनरल्स तक इसमें काफ़ी कुछ होता है, इसलिए इसे एक सुपर फूड कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा। सेब, केला, अमरूद और अनार की तरह ही कच्चा पपीता भी एक गुणकारी फल है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि लोग इस फल को खाने पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। कच्चा पपीता स्वास्थ्य को कई फायदे पहुंचा सकता है। बाकी तमाम फलों की तरह इसमें भी कई ज़रूरी पोषक तत्व पाए जाते हैं। कच्चे पपीते में एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन और मिनरल्स होते हैं। कच्चे पपीते में मौजूद गुण कई उष्णकटिबंधीय फलों की खासियत को मात दे सकते हैं। कच्चे पपीते को खाने से आपको कई तरह के फायदे मिल सकते हैं। आइए जानते हैं उनके बारे में। कच्चा पपीता खाने के फायदे। डाइजेशन में करता है मदद। कच्चा पपीता आपके डाइजेशन सिस्टम को अच्छा रखने में काफ़ी मदद कर सकता है। इसके सेवन से आपको शरीर को साफ रखने में सहायता मिल सकती है। कच्चे पपीते में पपेन जैसे एंजाइम होते हैं जो डाइजेशन के लिए गैस्ट्रिक एसिड के स्राव को बढ़ाने में हेल्प करते हैं। ये पोषक तत्व बैक्टीरिया को बाहर निकालने में भी मददगार होते हैं और पेट को टॉक्सिन फ्री रखते हैं। कैंसर से बचाने में मददगार। कच्चे पपीते को खाने से पुरुषों में प्रोस्टेट और पेट के कैंसर जैसे कैंसर के जोखिम को कम किया जा सकता है। इसमें डाइटरी फाइबर होता है जो कोलन में मौजूद टॉक्सिन को मिला सकता है। यही कोलन कैंसर का कारण बनता है। सेल की करता है मरम्मत। एंजाइम और फाइटोन्यूट्रिएंट्स जैसे पपेन और काइमोपेन कच्चे पपीते में होते हैं, जो कई मामलों में स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकते हैं। ऐसा इसीलिए है क्योंकि वे नए सेल्स के लिए ब्लीडिंग ब्लॉक्स के तौर पर काम करते हैं और सूजन, कब्ज तथा दर्द को रोकते हैं। सूजन कम करने में सहायक। शरीर में सूजन को कम करने में भी कच्चे पपीते मददगार साबित हो सकते हैं। कहा जाता है कि ये पीरियड्स के दर्द और ऐंठन सहित गले के इन्फेक्शन, श्वसन संक्रमण और शरीर की सूजन के लिए भी फायदेमंद होते हैं। दिल को रखता है हेल्दी। कच्चे पपीते में फाइबर, पोटेशियम और फोलेट होता है, जो ब्लड प्रेशर को कम करने और दिल की बीमारी के खतरे को कम करने में आपकी मदद कर सकता है। आपको मेरा आज का टॉपिक अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आपको मेरे आने वाली अच्छी अच्छी नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। ऐसी नई नई वीडियो और अच्छे टॉपिक्स मैं आपके लिए लाता रहूँगा। आज के लिए इतना ही। आपका और आपके परिवार का ध्यान रखिए। नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में।